नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chef lama। स्वागत है आप सभी को Chef lama चैनल पे। आज का नया डिश Kung Pao Chicken, तो बने रहे अंत तक। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले हम आपको अपना प्रोडक्ट से इंट्रोडक्शन कराएंगे। इसमें बहुत सारा एक Kung Pao chicken के लिए बहुत सारा इंग्रेडिएंट्स यहाँ पर मैंने इकट्ठा किया है। Chicken, garlic, onion, Szechuan peppers, gingers, capsicums और soya sauce, light soya, Kikkoman soya, क्या क्या है, वाइन है, Sesame ऑयल है, बहुत सारा को हम बारी बारी से इसका recipe बताएंगे और क्या क्या ऐड होता है इसमें, सारे चीज़ आपको इस वीडियो में पूरा recipe के साथ आपको शेयर करेंगे। तो आप वीडियो को स्किप ना करें, बनी रहे अंत तक। तो हमने चिकन लिया 200 ग्राम चिकन और हमने इस पे 5 ग्राम White pepper, 5 gram salt add किया और अंडा 30 एम एल अंडा, 30 ग्राम अंडा ऐड करके इस पर हम मिक्स करते हैं। तो इस पर हम थोड़ा सा पहले फर्स्ट में मैदा ऐड करते हैं, मैदा ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में फिर हम इसमें कॉर्नफ्लोर भी ऐड करेंगे। मैदा हमने लगभग लिया है आपका 60 ग्राम मैदा लिया है और आपका कॉर्नफ्लोर भी हमने 60 से 70 ग्राम लिया है। इस तरह से ऐड करेंगे। पहले कॉर्नफ्लोर डालेंगे, बाद में मैदा, पहले मैदा डालेंगे, बाद में कॉर्नफ्लोर डालेंगे। उसके बाद थोड़ा वाटर, पानी ऐड करके थोड़ा इसको मिक्स कर देंगे, अच्छी तरह गीला बनाएंगे ताकि ये जो फ्राई करने में थोड़ा सॉफ्टनेस हो। चलिए फ्राई करते, ऑयल में फ्राई करते। 180 टेम्परेचर ऑयल को टेम्परेचर रखते हैं हम इसको। 180 टेम्परेचर ऑयल रखते हैं, इसे फ्राई करेंगे slowly one by one individually chicken को। दोस्तों ये Kung Pao chicken बहुत सारा तरीका है बनाने का और दूसरा चाइनीज Chef लोग जो अपना लैंग्वेज पे और जो आ, क्या बोलते हैं हम लोग का जो इटालियन Chef लोग भी बनाते हैं इसको, बहुत सारा इंडियन Chef भी बनाते हैं, बहुत सारा अपना अपना लैंग्वेज में देता है, अपना अपना हिसाब से बनाता है। जो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ ये ऑथेंटिक recipe है, तो हिंदी में आपको इसका recipe शेयर कर रहा हूँ, प्रैक्टिकली भी दिखा रहा हूँ, तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, ईजी होगा, बनी रहे अंत तक। तो चिकन जैसे कुक हो जाएगा तो उसमें हम कैप्सिकम और ऑनियन भी एक साथ भी कुक करेंगे इसको। थोड़ा इसको शाइनिंग भी आएगा, जो फ्राई में Oil fry रहेगा तो थोड़ा टेस्टी भी होता है। इस तरह से निकाल के रख दीजिए। चलिए आप सॉस का प्रोसेस में चलते हैं, सॉस किस तरह से बनते। एक बॉल लिया मैंने, एक बॉल में हम आ, तो पहले Salt ऐड करते। तो ये सारा recipe जितना मेथड है मैं नीचे दे दूँगा। Sugar ऐड किया, White pepper, sesame oil, cooking wine, ये बोलता है Shaoxing Wine बोलता है चाइनीज़ का, Vinegar, ये light soya sauce, ये Oyster sauce. दोस्तों ये मैं खाना बनाने का टाइम में वॉक में भी डाल सकता था, लेकिन आपके लिए इजी होगा बल्कि मैं इसे डाल रहा हूँ इन recipe के लिए। हनी, हनी का थोड़ा क्वांटिटी ज़्यादा रहता है, उसको मिला देना। थोड़ा सा इस पर पानी भी ऐड कर देना, थोड़ा पानी ऐड करेंगे क्योंकि ये सॉस जो कुक होता है ना तो उस टाइम में थोड़ा कम हो जाता है। तो ये कुक करने का ये चिल्ली पेस्ट है, ये कुक करने के आगे भी मतलब वॉक में भी डाल सकता था, लेकिन मैंने आपको ये सिंपल तरीके से दिखाया कि आपको ईजी हो जाए। इस तरह सॉस बना लेना पहले, तो तेल ले लेना एक कढ़ाई में, और जो चॉप किया जो शेजवान पेपर है, जो शेजवान पेपर कौन रहता है ना, उसको थोड़ा सौते करना इसका फ्लेवर के लिए। इसको खाली हम ये, ये शेजवान पेपर का खाली हमको फ्लेवर चाहिए, ये शेजवान पेपर होली मत रखना, इसको थोड़ा जला लेना इस पर, ताकि इसका जो फ्लेवर है ये जो तेल में अंदर ये ऑब्जर्व हो जाए। जैसे ये इस पर सौते करके ये जो तेल में ऑब्जर्व होता था, इसको जो पेपर को हम निकाल के आउट कर देंगे बाद में। इस तरह से सौते करना, जैसे ही गर्म होके जो जलना शुरू हो जाएगा, इसका आवाज़ आएगा जल्दी से, तो उसके बाद में हम इसको निकाल देंगे। ये जो जला हुआ पेपर को, Szechuan pepper कॉर्न को हम निकाल देंगे, इस तरह से इसको आउट कर देंगे। जो तेल में जो इसका फ्लेवर है ये काफ़ी है। और हम इस पर ऐड करेंगे अपना dry red chilli, dry red chilli add करेंगे फर्स्ट में, क्योंकि स्मोकी फ्लेवर होता है जो Kung pao chicken, जो चिल्ली का जो स्मोकी फ्लेवर होना चाहिए, चिल्ली का जो वाइन का, सेलेरी का, जिंजर Onion Garlic का इसका जो फ्लेवर होना चाहिए। तो onion chop, ginger chop, garlic chop इसमें ऐड कर देते हैं। थोड़ा इसको सौते करेंगे थोड़ा, जैसे अच्छी तरह से ब्राउन सौते हो जाएंगे तो इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने सॉस रेडी किया था। दोस्तों बनी रहना कैसे इसका जो प्रोसेस है, मतलब कि एंडिंग में इसका सीक्रेट, सीक्रेट क्या क्या ऐड करता है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ इससे प्रैक्टिकली, आपको बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। ये सेलेरी भी ऐड कर देना, सेलेरी को थोड़ा डायमंड कट में डाल काटने, थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटना। जैसे ही सौते हो जाएगा तो हमने जो पहले जो एक सॉस रेडी किया था, सारा सॉस एक बोल में रखा था, उसी को हम इस पर डायरेक्टली मिला देते हैं सिंपल तरीके से। थोड़ा सा इसको मिला के थोड़ा हिला देना, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा ऑटोमेटिकली है, क्योंकि इसमें शुगर है, हनी है, तो ऑटोमेटिकली जो जैसे आप कुक करेंगे ना, दो तीन सेकंड कुक करेंगे ना, ऑटोमेटिकली ये थिकनेस में आ जाएगा, तो कलर भी अच्छा आएगा इसका। इस तरह से थोड़ा ग्लेज निकाल देना, जैसे इसे ग्लेज रेडी हो जाएगा तो आप इस पर हम हमने जो फ्राई किया था चिकन और bell pepper capsicum, इस पर हम ऐड करेंगे। तो सिंपल तरीका है दोस्तों बनाने का, कोई झमेला जटी नहीं है। कि इस तरह से सॉस सेट करके रखेगा ना तो आपको आला काट में भी इजी रहेगा। सॉस सेट रह जाएगा, सॉस सेट करके रखेंगे, बस चिकन फ्राई करना है, टच करना है, चिकन फ्राई करना है, टच करना है। तो Chef लोग के लिए वेरी हेल्पफुल है और आप घर पे भी ये सब सारा सामान है तो घर पे भी इस तरह से बना सकते हो, ईजी है।
तो इस तरह से चिकन डाल देना पूरा सॉस पे। तो चिकन को डाल के थोड़ा एक सौ एक पाँच सेकंड छः सेकंड तक हिला देना इस तरह से। और फाइनली एंड में Cashew nut जो फ्राई किया हुआ Cashew nut ऐड कर देना। इस तरह से थोड़ा वॉक में थोड़ा गर्म करना अच्छा तरह से, वो ऑटोमेटिकली वो सॉस सब ऑब्जर्व करेगा चिकन में। तो ये रेडी हो गया मेरा चिकन, Kung pao chicken. इसका टेस्ट रहता है आपका थोड़ा स्पाइसी रहता है, एट्टी परसेंट स्पाइसी और सावरनेस सिक्सटी परसेंट और स्वीटनेस आपका fifty percent. Sweet spicy sour रहता है ये। और इस तरह से ब्राउन कलर में रहता है ये, थोड़ा शाइनिंग में रहता है, शाइनिंग ब्राउन कलर में रहता है। तो ये मैंने सर्व कर दिया प्लेट में दोस्तों। अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ में, और कमेंट में ज़रूर बताना recipe कैसा है। आप लोग बहुत कंजूसी करता है कमेंट लाइक करने में, शेयर करने में। आपके लिए मैं नए नए recipe इस तरह से प्रोवाइड करता हूँ अपना चैनल पे, लेकिन आप खाली देखते हैं। मेरा चैनल में अभी एक हज़ार से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर है, लेकिन यहाँ पर दो सौ भी, भी नहीं आते या दो सौ आदमी भी लाइक नहीं करता है। दोस्तों प्लीज़ लाइक करना ज़रूर। हाँ, यही आपका लाइक और ये कमेंट ही में हम लोग का जो मोटिवेशन है, तो हम लोग को एनर्जी मिलता है कि नया नया जो recipe ला के आपको शेयर करना क्या। तो दोस्तों आप मेरे चैनल में अगर नया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन दबा के रखना, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.